हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप सभी? आई होप सभी लोग अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो हम ज्योग्राफी नहीं, थोड़ा सा अलग हटके कुछ ऐसा टॉपिक डिस्कस करेंगे जो कि आपके एग्जाम में हमेशा क्वेश्चन उससे बनता है, ठीक। तो आज क्वेश्चन किसके ऊपर होगा या फिर हम बात किसके ऊपर करेंगे? अयोध्या का जो अभी देख रहे होंगे दिवाली आने वाली, दिवाली आ रही है एक दो दिन के बाद, वहाँ पर दीपोत्सव का आयोजन किया गया है, ठीक है। कहाँ पर? अयोध्या में। तो अयोध्या से जुड़े हुए कितने ऐसे पॉइंट हैं जो कि हमारे एग्जाम में क्वेश्चन बनता है, हम उसको आज पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा पेशेंस रखिएगा, आराम आराम से हर एक पॉइंट हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक। चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं कि अयोध्या से जुड़े हुए कितने ऐसे क्वेश्चन हैं जो कि हमारे एग्जाम पर्सपेक्टिव से इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम हेडिंग क्या डालेंगे? अयोध्या, ठीक ठीक है। हेडिंग हमने डाली क्या? अयोध्या, ठीक। अब देखो यहाँ पर क्या हुआ है कि अभी जो है दीपोत्सव का आयोजन किया गया है। किसका आयोजन हुआ है? दीपोत्सव का, ठीक। तो अयोध्या से इम्पोर्टेंट पॉइंट पहला नंबर कौन सा है कि जब अभी 26 जनवरी थी, 26 जनवरी 2021 में जो परेड होता है, दिल्ली में जो परेड होता है, अयोध्या से वहाँ का जो टेंपल है उसको दिखाया गया था। अयोध्या का जो टेंपल है, जो नया वाला मॉडल है, उसको दिखाया गया था। और उस टेंपल के सामने कौन से ऋषि बैठे थे या फिर कौन से ऋषि की स्टैचू वहाँ पर थी, ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा गया है, ठीक। तो आंसर आप करेंगे क्या? वाल्मीकि। जो महर्षि वाल्मीकि हैं उनकी जो स्टैचू है उनके उस मंदिर के सामने बैठे हुए दिखाई गई थी, ठीक है। तो पहला नंबर ये आपको याद रखना है, ठीक। अब सेकंड नंबर क्या है? जो अयोध्या मुद्दा हुआ था उस पर जो कमेटी जब जस्टिस हुआ था, ठीक है, जब सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा था, तब इसको जैसे अयोध्या वहाँ पर मंदिर बनेगा, ये जो है किस कौन से ऐसे चीफ जस्टिस है या फिर नाम उनका पूछा गया है आपसे कि कौन है चीफ जस्टिस उस समय पर जब अयोध्या विवाद सुप्रीम कोर्ट में बिल्कुल सेटअप हो गया था, ठीक है। तो आप आंसर करेंगे क्या? रंजन गोगोई। उस समय चीफ जस्टिस कौन थे? रंजन गोगोई, जिसके द्वारा ये जो कमेटी बैठाई गई थी उसको हेड किया था, ठीक। थर्ड पॉइंट, अभी वहाँ पर एक क्या है, पार्क है, ठीक है, पार्क है, उसका नाम जो है साउथ कोरिया। साउथ कोरिया जो देश है उनकी रानी, उनकी रानी का नाम क्या है? क्वीन हाओ ओकी। इनके नाम पर उस पार्क का नाम रखा गया है। तो ये थर्ड पॉइंट हो गया आपसे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में बनेगा क्वेश्चन एग्जाम में। अब देखो, अब उसके बाद फोर्थ पॉइंट कौन सा है अयोध्या से जुड़ा हुआ, कि वहाँ पर जो अयोध्या में जो फैज़ाबाद रेलवे जंक्शन है, ठीक है, फैज़ाबाद जो रेलवे है उसका नाम चेंज करके रखा गया है ayodhya Ayodhya cantt के ऊपर, ठीक है। तो ये भी इम्पोर्टेंट है, आपसे एग्ज़ाम में जो एग्ज़ाम है वहाँ पर क्वेश्चन आपसे ही पूछा जा सकता है, ठीक। तो ये जो है बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और ये मैंने जो है पूरे अक्टूबर में अयोध्या से जुड़ी हुई इतनी सारी न्यूज़ थी जो कि मैंने आपको आज पढ़ा दी है, ठीक है। मतलब क्या है इसमें कि देखो अयोध्या तो इम्पोर्टेंट है ही, सबको मालूम है, और वहाँ पर देखो एक जी, राम जी का स्टैचू बनाया जाएगा, ठीक है। राम जी का स्टैचू बनाया जाएगा जो कि 205 मीटर हाइट पे होगा, ठीक। तो जब बनेगा तो सबसे बड़ी, मतलब सबसे टॉलेस्ट, तो जब ये बनेगा तो सबसे टॉलेस्ट स्टैचू उसको माना जाएगा पूरे वर्ल्ड का, ठीक है। पूरे वर्ल्ड का मैंने कहा है, ध्यान रखना, ठीक। तो ये तो हो गए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट कहाँ से, अयोध्या से, जो कि आपसे एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है, ठीक। तो अभी देखो वहाँ पर जो टेंपल शुरुआत हुई है धीरे धीरे बनना, तो वहाँ पर क्या हुआ कि जो सीता माता का मंदिर है, देखो सीता माता को जब रावण लेके गया था तो वहाँ पर उन्होंने लंका में एक अशोक वाटिका थी, वहाँ पर उनको रखा था, ठीक है। तो वहीं से एक स्टोन, उसी अशोक वाटी वाटिका से एक स्टोन जो है, एक पत्थर जो है वो लाया गया है अयोध्या में, जो कि बहुत ही ज़्यादा प्रीसियस है, ठीक है। जैसा कि आप इमेज में भी देख सकते हो कि बहुत ज़्यादा प्रीसियस है और इसकी वहाँ पर पूजा हो रही है, ठीक है। तो आपसे एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है कि अयोध्या में जो टेम्पल है उसको बनाने के लिए जो पत्थर लाए गए हैं वो कहाँ से लाए गए हैं, तो आप आंसर करोगे श्रीलंका, अगर आपसे कंट्री पूछा जाता है, ठीक है। अगर कहा जाता है कि जो ये स्टैचू यानी कि छोटे सा जो पत्थर आया हुआ है ये कौन से मंदिर से आया है, तो ये आपसे क्वेश्चन एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट बन सकता है। तो आप आंसर करेंगे क्या, फिफ्थ नंबर का, जैसे फिफ्थ इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गया सीता, उस मंदिर का नाम है सीता एलिया टेम्पल, और इसी टेम्पल जो कि कहाँ पर है, ये कहाँ पर है, ये श्रीलंका में है। ये जो है कहाँ पर है, श्रीलंका में है। तो आपसे एग्जाम में क्वेश्चन ये बन सकता है कि जो आया है स्टोन वो कहाँ से आया हुआ है, तो आप आंसर करेंगे सीता एलिया टेम्पल श्रीलंका से इस स्टोन को लाया गया है, ठीक है। तो इतने जो इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गए अयोध्या से, क्योंकि दिवाली आ रही थी तो मैंने सोचा अयोध्या से जुड़े कुछ आपको क्वेश्चन ऐसे बता दीजिए ताकि आप एग्जाम में इसको आप हेल्प कर सकें, ठीक है। तो चलिए अब मिलते हैं क्या नेक्स्ट lecture में। नेक्स्ट lecture में भी मैं ऐसा कोई सा अच्छा सा टॉपिक लेंगे, ठीक है। हाँ देखो थर्टी फर्स्ट अक्टूबर जो है वो मनाया जाता है यूनिटी डे के रूप में, ठीक, सभी को मालूम है, नहीं मालूम है तो आज जान भी गए होंगे आप। थर्टी फर्स्ट अक्टूबर यानी कि इकतीस अक्टूबर को हम मनाते हैं यूनिटी डे के रूप में। यूनिटी डे जो है किसके रूप, किसके लिए मनाया जाता है, तो सरदार वल्लभ जो भाई पटेल जी थे उनके याद में मनाया जाता है, ठीक है। तो सरदार वल्लभ भाई पटेल जी से चार पाँच मिनट, मिनट की वीडियो होगी, lecture होगा, जो कि सारे इंपॉर्टेंट जो है उनका जो हिस्ट्री से लेकर अभी तक के वहाँ उनसे उनके नाम से जुड़े हुए जितने भी क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं वो को, उसका मैं आपको एक वीडियो शेयर करूँगी कल, ठीक है। तो आप उसको ज़रूर से देख लेना, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगले lecture में, और सभी को हैप्पी दिवाली। सभी लोग खुश रहें, अपने घरों में रहें, और हाँ पॉल्यूशन बिल्कुल मत करिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट lecture में। Thank you.